दोस्तो सर्दिया आ रही है सर्दियों की शुरुवात हो चुकी है और हमें अपने बर्ड के सेटप पर अपने बर्ड की कोलोनियों में कुछ पांच बदलाव करने हैं पांच जो बदलाव है वो क्या करने हैं जिससे हमारे बर्ड सर्दियों की चपेट में आने से बचेंगे बर्स के जो अंडे हैं वो खराब नहीं होंगे जो बच्चे हैं वो नहीं मरेंगे बर्ड बिमार होने से बच्चेंगे तो दोस्तों आप आज का ही वीडियो जरूर देखें जो 5 important point है जो 5 important बदलाव है वो आप अपने setup पर जरूर करें तो आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि वो कौन-कौन से बदलाव है जो हमें अपने setup पर अपने कोलोनियों में करने है अगर आपको मेरे दोरा बनेगे हर एक वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई भी पेसा नहीं लगता इससे आपको ये फाइदा होगा जब भी में कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी नोटिफिकेसन सबसे पहले आपके मुबाइल पॉन तक आएंगी और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकेंगे नमस्कार भाईयों मैं आपका दोस्त मोहित पारिक और आप देख रहे हैं आपका आपने यूट्यूब चैनल विकानेर बार्ड इंफोर्मिसल दोस्तों मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि जब मोसम चेंज होता है जब मोसम में टेंपरिचर में बदलाव आता है इसी में हमें अपने सेटप पर स्वी कुछ बदलाव करने होते हैं उन बदलाव करने की क्या क्या ज़रूत है किस तरीके से कब हमें बदलाव करने हैं तो वो आज के स्यूडियो में आप जानेंगे दोस्तो अगर आप आखिर तक वीडियो को देखते हैं तब ही आप हर एक पॉइंट को अच्छी तरीके से समझ पाएंगे और अपने बद को सर्जियो से बचा पाएंगे दोस्तों सबसे पहला और इंपोटेंट जो पॉइंट है वो यह है कि जब टेंपरिशर लो हो जब ठंडी हुआइं चल रही हो जब ठंड हो सुबे के समय या रात के समय उस वक्त अपने सेटप को अगर आपका सेटप कीगी इसके लाद दोस्तों अगर जादा ठंड है तो आप कंबल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं पहले आप जाली पर कंबल लगाएं उसके बाद आपको तिरपा लगाना है सबसे पहला इंपोटेंट पोइंट है आप अपने सेटप को कवर करें और इसके साथ की अपने कर सकते हैं सब भी कच्रे को आप साफ कर सकते हैं दूसरा और सबसे इंपोटेंट पोइंट अगर काफी जादा ठंड है आपके सेटप को कवर करने के बाद भी सेटप के अंदर ठंड रहती है तो आपको जो LED बल्ब से उन्हें हटा देना है उसकी जगे काज का बल्ब लग कराना है जो के ऐट उच्प्ना करता है आप अपने सेटप के हसाब से अलग लग वॉर्टेज के जो बल्ब आते आलग लग 8 की जो बल्ब आते है वह नगा सकते है 25-108 людей इस तरिके के साइस के ये साईज केाफ से इस तरीके से मेरे बजी वर्ट को ओने मेंश्तो अन्हें है इस कोलोनी का टेंपरेचर बिल्कुल मेंटेन हो जाता है कोलोनी में ठंड नहीं रहती और मेरे सभी बर्ड काफी ज्यादा खुश होते हैं बल्ब लगाने के बाद तीसरा पॉइंट जो मिट्टी के बर्टन थे जिनमें हम अपने बर्ड को पानी दे रहे थे उन बर्टन को आपटा दें क्योंकि मिट्टी के बाद में पानी काफी ज्यादा थंडा होता है एसी में सुबे जब अपने बर्ड पानी पीते हैं रात का ठंडा पानी तो वो जो पानी है वो काफी ज़्यादा ठंडा हो जाता है एसे में अपने बर्ड को जुखाम होता है हम सोचते हैं कि भाई हमने बलब भी लगा रखा है और अपने setup को भी cover कर रखा है फिर भी हमारे बर्ड को जुखाम हो रहा है बर्ड सुस्ट बेट रहा है तो उसकी वज़े है वो पानी उस मिट्टी के बाउल को आप अटा है उसके आप पलाश्टी का बाउल लगा है और दिन में आपको दो बार नीम गरम पानी अपने बर्ड को देना है रात को आप अपने setup का पानी निकाल दे और सुबह जल्दी मोर्निंग में आप अपने बर्ड को नीम गरम पानी दे चाहर नमर पे जो सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट है जो सबसे इंपोर्टेंट बदलाव है जो कि आपको करना काफी ज़ादा ज़रूरी है आप सुचेंगे कि भई हमने सेटप पर बल्ब लगा रखा है सेटप को कवर कर रखा है हमने पलाश्टी का बरतन भी दे रखा है फिर भी हमारे बर्ड के बच्ची क्यों मर रहे है बर्ड को क्यों जुखाम हो रहा है फिवर हो रहा है दोस्तों आपको करना ये है चोसा बदलाव कि जो आपने कोलोनी में मट्किया लगा रहती है जो ब्रेडिंग बोक्स लगा रहती है उनके अंदर बुरा दा वूट सेविंग ज़रूर डाले क्योंकि सर्गियों में मट्किया ठंडी हो जाती है जब काफी बार बल बॉल्फ र सकती है तो आप अपने बर्ड की मट्कियों में ब्रेडिंग बोक्स में गुरादा वूट सेविंग ज़रूर डाले है इसके अलवा पांचवा और सबसे इंपोटेंट पॉइंट यह है आप जो अपने बर्ड को डाइच दे रहे हैं उसमें आप ज्यान रखें कि कोई भी आप अपने बर्ड को नहीं देंगे थंडी में इसे हैं कि किसी भी तरीके की सब्जिया और इसके अलवा पालक पुदीना धनिया मेति बत्वा यह सब अगर आप देते हैं अपने बर्ड को तो धूप निकलने के बाद और थोड़ी देर यह सब धूप में रखने के बाद अपने बर्ड को देंगे काफी बार हम ठंडा अपने बर्ड को दे देते हैं इसे में अपने बर्ड बिमार होने लगते हैं मरने लगते हैं इसके अलाव जो सोफ़ फूड हम भिगो कर अपने बर्ड को दे रहते हैं उन्हें अब आप अपने बर्ड को उबाल के दें जैसे मैं आपको बता दूँ कि मैं अपने बर्ड को एक फूड नहीं देता लेकिन मैं अपने बर्ड की हर तरीके से केल्शियम की पूर्ती करता हूँ हर तरीके से सर्डियों से बचाता हूँ इसके अलवा सूबह जल्दी और रात को important है कि रात को आपको अपने setup को अच्छी तरीके से cover करना है काफी भाई आदे setup को cover करते हैं आदे setup को खुदा रखते हैं अगर जादा सर्दी है जादा ठंड है तो आप अपने पूरे setup को cover करें और अगर बात रही कि bird को oxygen कैसे मिलेगा तो दोस्तों जो तिपाल की जो पनियों की जो जीरिया होती है साइड में जो जगे होती है उससे अपने बर्ड को oxygen मिलता रहेगा तो आप अपने setup को पूरा cover करें और रात को दोस्तों 10 से 11 बज़े last time में आप अपने बर्ड की कोलोनियों के setups के bulb को off कर दे setup के अंदर पूरा अंधेरा लेना चाहिए जिसे दोस्तों आपकी bird सुबे के समय active रहेंगे otherwise अगर आप रात को अपने बर्ड के setup पर bulb ओन रखते हैं तो सुबे आपकी bird सोते रहेंगे दोस्तों मैं अपने setup की जो light है साम को 6 से 7 बज़े own कर देता हूँ और 10 बज़े अपने setup की light को off कर देता हूँ उस अब हम light off करते हैं तो एक दो बार हमें off करके own करनी चाहिए ताकि सभी जो bird है वो अपने bleeding box मटक्यों के पास चले जाए और रात को भी अपनी फिमेले जो है वो अंधिरे में भी अपने बच्चों को feeding करवाती रहती है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँगी आपको आज गई वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा होगा तो आज की इस वीडियो पस इतना ही फिर मिनेंगे एक नहीं वीडियो नहीं टोपिक के साथ तब तक अपना ख्यार रखें अपने bird का ख्यार रखें बाई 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 प्रेंड्स प्रेंड्स झाल झाल